Hello students, today I will do page number seven, principle of design, chapter two. यहाँ पे स्टूडेंट्स आपने पिछली वीडियो में पढ़ा था मूवमेंट, यूनिटी एंड वैरायटी के बारे में, तो आज हम Harmony के बारे में पढ़ेंगे। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम आपको Harmony के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। Harmony क्या होती है? अगर हम कोई भी पेंटिंग बनाते हैं, कोई भी design बनाते हैं, तो उसमें Harmony का होना बहुत ज़रूरी है। For example, colour is an important element to add harmony to an art work. इसका जो है हमारे पेंटिंग में महत्वपूर्ण रोल होता है, इम्पॉर्टेंट रोल होता है हमारे पेंटिंग में। यहाँ पे हम जैसे आपको इस पिक्चर में दिखाया गया है कलर को कैसे डार्क टोन में यूज़ करना है, कहाँ से लाइट टोन में यूज़ करना है, तो वो सारी चीज़ें किस में आती हैं, Harmony में। तो हर एक पेंटिंग में Harmony का होना बहुत ज़रूरी है। इसके बिना कोई भी पेंटिंग हमें इनकम्प्लीट ही लगेगी, वो कंप्लीट नहीं हो सकती। आफ्टर that है balance. Balance क्या होता है? संतुलन। संतुलन के बारे में आपने पहले से ही सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा, ठीक है। हर एक चीज़ में balance का होना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आपको ये, आप ये पिक्चर देख रहे हैं, ठीक है, अगर ये यहाँ पर टेढ़ी करके ड्रॉ की गई हो और अगर आपकी लाइंस जो टेढ़ी हों, ठीक है, बिल्कुल स्ट्रेट ना हो, ठीक है, तो वो हमारी आइज़ को जो है अच्छा नहीं लगेगा। इसलिए हर एक चीज़ में संतुलन का होना जो है बहुत ज़रूरी है। Balance की बेटा टू टाइप्स होती हैं, symmetrical formal balance and asymmetrical balance. First of all हम सिमेट्रिकल के बारे में आपको बता रहे हैं। सी स्टूडेंट्स, फॉर एग्जांपल आप यहाँ से अच्छे से समझ पाओगे, ये सिमेट्रिकल balance है जो हमारी आइज़ को भी देखने में अच्छा लगता है और इसमें कोई भी चीज़ इधर उधर हमें नज़र नहीं आ रही है, ठीक है। तो ये वाली सिमेट्रिकल balance हो गया। और ये एसिमेट्रिकल, यहाँ पर हमें कहीं पर भी balance शो नहीं हो रहा है, इसमें किसी चीज़ का कोई balance नहीं है, कोई इधर जा रही है, किसी की लाइंस उधर जा रही हैं, तो ये सारी एसिमेट्रिकल balance में आती है, इनफॉर्मल balance. आफ्टर that है Contrast. Contrast क्या होता है? कलर मैचिंग, ठीक है। हम जैसे कि हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था एलिमेंट्स ऑफ Art में, ठीक है, कि कलर्स को कैसे उनका Contrast बनाना है, कैसे उनको मैच करना है, प्राइमरी कलर सेकेंडरी कलर के बारे में जैसे हमने आपको बताया था, तो वो सारी चीज़ें किस में आती हैं, कलर Contrast में, ठीक है। तो स्टूडेंट्स यहाँ तक आपने अच्छे से इस पेज को रीड करना है। So thank you, have a nice day.